Hey everyone, hello प्यारे बच्चों, can you all see me, can you all hear me guys? Okay, so we are here, we are here with the another session बच्चों, और आज रे ऑप्टिक्स का होने वाला है अंत, है ना, द एंड। और जो एक टॉपिक यहाँ पे बच गया था हमारा वो है optical instruments, यानी कि microscope और telescope, जो आज हम यहाँ पे फिनिश कर लेंगे। और बताइए, गेस करिए चैट बॉक्स में कि अगला चैप्टर कौन सा शुरू होने वाला है बच्चों। अब आपके पास वैसे अगर चैप्टर वाइज देखा जाए तो ट्वेल्थ में सिर्फ दो चैप्टर्स बचे हुए हैं गाइस, वेव ऑप्टिक्स और मॉडर्न Physics. तो डेफिनेटली अगर आपने गेस किया है वेव ऑप्टिक्स तो बिल्कुल सही है बच्चों। नेक्स्ट चैप्टर कल से शुरू होगा हमारा वेव ऑप्टिक्स का guys, and yes be ready for that, है ना, बी रेडी फॉर that बच्चों। कल से हम शुरू करने वाले वेव ऑप्टिक्स को पूरी फील के साथ गाइस, और अभी तक सारे चैप्टर्स को पूरी फील के साथ खत्म किया है। रे ऑप्टिक्स को हमने बच्चों आठ से नौ सेशंस में खत्म किया है। कल ही हमने एक वन शॉट भी लिया थ्रू एनसीईआरटी, और आज हम लोग करने वाले हैं optical instruments. तो हम कोई भी कसर नहीं छोड़ रहे बच्चों प्रिपरेशन में, आप बस क्लासेस मिस मत करो और बहुत अच्छे से चीजों को पढ़ते जाओ, राइट। चलिए शुरू करते हैं सेशन को। I hope you all are doing great. तो गाइस सबसे पहले तो yes, my name is Gaurav Gupta and I have studied from NIT Rourkela. पिछले सिक्स प्लस ईयर्स से मैं नीट के बच्चों का जो Physics का फोबिया होता है उसको दूर करने की कोशिश कर रहा हूँ। I have taught and mentored one lakh plus NEET aspirants. साथ ही साथ मैंने बहुत सारे मल्टीपल ए आई आरस भी प्रोड्यूस करे हैं and I have also qualified this prestigious GATE examination. But बच्चों ये सब मैटर नहीं करता है, मैटर करता है आपका प्यार और आपका सपोर्ट, आपका लव, जिसके लिए हम यहाँ पे हैं, और ये कंटिन्यू होना चाहिए, राइट एवरीवन। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो प्यार को कंटिन्यू करते हुए, सपोर्ट को कंटिन्यू करते हुए इस चैनल को यार सब्सक्राइब कर लो जल्दी से, Unacademy NEET Toppers जो आपका चैनल है, बेल आइकन भी दबा दीजिए, इससे आपको नोटिफिकेशंस मिल जाते हैं टाइम पे, राइट। और हाँ, इस चैनल का एक टेलीग्राम चैनल भी है जहाँ पे आपको सेशन के पहले हर सेशन का नोटिफिकेशन भेज दिया जाता है, लिंक भेज दिया जाता है, है ना बच्चों। जो आप उस ग्रुप में हैं उनको पता है। ऑलमोस्ट ट्वेंटी थ्री थाउजेंड बच्चे वहाँ पे हैं हमारे साथ ऑलरेडी गाइस, तो आप भी उस ग्रुप का हिस्सा बन सकते हैं। जस्ट इंस्टॉल टेलीग्राम ऐप और ये लिंक ज्वाइन कर लो, T dot M E slash Unacademy NEET toppers, right everyone. और बच्चों साथ ही साथ हम आपको यूट्यूब पे तो सब कुछ सिखा रहे हैं, स्पेशल क्लासेस पे भी हमारी क्लासेस होती हैं, ये तो हो गई फ्री की बात। बट कई बच्चे फ्री में, है ना, जो क्लासेस मिल रही है उसमें सीरियस नहीं हो पाते हैं, बहुत अच्छे से तैयारी नहीं हो पाती है, उनके डाउट्स क्लियर नहीं हो पाते हैं, इंटरैक्शन नहीं हो पाता है टीचर्स के साथ, और सबसे बड़ी बात एक फ्लो नहीं बन पाता है पढ़ाई का। तो बच्चों अगर ये परेशानियां आपके साथ भी हो रही हैं तो आप अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन ले सकते हो गाइस। अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे आपको क्या क्या मिलेगा, लाइव क्लासेस तो मिलेंगी, आप अपने टीचर के साथ इंटरैक्ट कर करके पढ़ सकते हो।
है ना। आप बातें कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं, डाउट्स भी पूछ सकते हैं। साथ ही साथ लाइव पोल्स और लीडर बोर्ड्स भी दिखाने, देखने को मिलते हैं आपको यहाँ पे। टेस्ट सीरीज और एनालिसिस भी मिल जाती है बच्चों। आप इंटरैक्ट करके तो डाउट पूछ ही सकते हैं, लेकिन उसके बाद भी हर तीन सेशन के बाद जो चौथा सेशन होगा वहां पे लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन अलग से रखा जाएगा। इमेजिन एक सेशन जिसमें आपके सिर्फ और सिर्फ डाउट्स लिए जाते हैं बच्चों। स्पेशली Physics के लिए तो आपको ये सब्सक्रिप्शन लेना चाहिए, because Physics में अगर आपके पास डाउट्स ज़्यादा एक्यूमुलेट हो गए, अगर वो नहीं क्लियर हो पाए तो आपका इंटरेस्ट खत्म हो जाता है Physics से, है ना बच्चों। तो येस, अगर आप ये नहीं चाहते हैं कि आपके साथ ऐसा कुछ हो, अगर आप चाहते हैं प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो जाए तो सब्सक्रिप्शन इज फॉर यू। और इस प्लेटफॉर्म पे पढ़ाई होती है, बहुत अमेजिंग प्लेटफॉर्म है गाइस, और देश के सारे अमेजिंग टीचर्स NEET में जो भी है बच्चों वो यहाँ पे आपको पढ़ाते हैं। और हमारा भी बैच यहाँ पे शुरू हो रहा है, Physics का बैच बच्चों कल से शुरू हो रहा है। फ्यूजन के बारे में जो मैंने आपको बताया था गाइस, कल से शुरू हो रहा है। और कल से हम शुरुआत कर रहे हैं बच्चों थर्मल Physics की। थर्मल Physics, थर्मल Physics एक इलेवेंथ का टॉपिक है और यहाँ के कुछ कंसेप्ट्स बिल्कुल ट्वेल्थ के एक टॉपिक की तरह होते हैं, जो कि है करंट इलेक्ट्रिसिटी। तो हमने ये आइडिया रखा है कि एक इलेवेंथ का चैप्टर, एक ट्वेल्थ का चैप्टर और इनके बीच में कराया जाएगा क्या बच्चों, फ्यूजन, है ना, जिससे हमारा टाइम बचेगा, कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा चैप्टर्स कवर हो जाएंगे। And this is the need of the moment. अभी आपके पास जितने महीने बचे हैं आपको बस ये करना है कि सारी चीज़ें डिटेल में एक बार बहुत अच्छे तरीके से हो जाएं। तो अगर आप अभी तक बहुत अच्छी तैयारी नहीं कर पाए हैं तो भी बच्चों आपके पास मौका है, इस बैच को ज्वाइन करो। Fusion batch can really change the way you are preparing for your physics examination, right. और बच्चों इसको लेने के लिए आपको क्या करना है, आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है। NEET यूजी का आपको है ना कोर्स सेलेक्ट करना पड़ेगा। Then go for get subscription page, और गेट सब्सक्रिप्शन में जाने के पास आपके पास ऑप्शंस होंगे। थ्री मंथ्स का ऑप्शन होगा जो कि फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ का पड़ेगा। सिक्स मंथ्स का भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं आप जो कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का होगा बच्चों। वन ईयर और टू ईयर सारे ऑप्शंस हैं आपके पास। One year is thirty four thousand six fifty and two year is fifty thousand four hundred. Any subscription that you want you can take it from here. और फिर लास्ट में आपको जी जी लाइफ कोड लगाना होगा बच्चों। जी जी सर को लव आप ऑलरेडी करते हैं, है ना गाइस। तो ये कोड है ना, ये कोड आपको मैक्सिमम डिस्काउंट दिला सकता है गाइस। जी जी लाइफ कोड लगाइए और मैक्सिमम डिस्काउंट ले जाइए, ठीक है। साथ ही बच्चों यहाँ पे आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का भी ऑप्शन होता है। आइकॉनिक में ये सारी बेसिक चीजें तो आपको मिलती हैं जो बेसिक सब्सक्रिप्शन में मिलती हैं, बट आइकॉनिक के अंदर एक बहुत अमेजिंग चीज है जो है पर्सनल कोच। आपको एक पर्सनल कोच मिल जाते हैं आइकॉनिक के अंदर, जो आपको एक्सपर्ट गाइडलाइंस देंगे, स्टडी प्लानर्स देंगे कि किस चीज को कब, कैसे, कहाँ, कब, क्यों पढ़ना है। एवरीथिंग they will tell. और उनका प्लान जो मिलेगा आपको, जो प्लानर मिलेगा उसको फॉलो करके अगर आप ढंग से फॉलो करते हैं तो you can actually get good marks in your NEET examination, ठीक है।
तो आइकॉनिक में नेचुरली प्राइसेस थोड़े से ज़्यादा है। यहाँ पे सिर्फ तीन ऑप्शंस हैं, या तो सिक्स मंथ्स का मिलेगा, या तो वन ईयर, या तो टू ईयर्स का मिलेगा, राइट एवरीवन। यहाँ पे थ्री मंथ्स का ऑप्शन नहीं है, सिक्स मंथ्स का ऑप्शन थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का आएगा बच्चों। तो what ever you would like, है ना, थ्री मंथ, सिक्स मंथ या फिर ट्वेल्व मंथ, ट्वेंटी फोर मंथ्स, वो आपको प्लस पे मिल जाएगा। यहाँ पे सिर्फ तीन ऑप्शन है, six months, one year and two years, ठीक है। But yes, same code G G life can fetch you the maximum discount here as well, okay. ओहो हो, ये क्या आ गया? क्या ये देख के अंदर गूज बम्प आता है? यस एवरीवन, बैकलॉग का ब्रह्मास्त्र है ना, ये मिस मत कर देना बेटा। ये बैकलॉग का ब्रह्मास्त्र आज मैं तुम्हें देने वाला हूं, जिसको चला के तुम सारे बैकलॉग्स अपने क्लियर कर सकते हो, एंड that is guaranteed, ठीक है। तो आज बच्चों, अभी हमारा सेशन कितने बजे हो रहा है? छह बजे हो रहा है, सिक्स टू सेवन हो रहा है बेटा। सेवन फिफ्टीन को इस सेशन के तुरंत बाद हम मिलेंगे, जहां पे आपके गौरवाचार्य आपको एक ब्रह्मास्त्र देने वाले हैं, है ना। जैसे वो होता था ना महाभारत में, महाभारत की स्टोरी है ना वो, कर्ण, कर्ण जाते हैं द्रोणाचार्य के पास, है ना, सही बोल रहा हूँ ना, परशुराम के पास जाते हैं लास्ट में, राइट। तो वहां से उनको मिलता है, तो वैसा ही तुम्हें आज मिलने वाला है, ठीक है। कितने बजे आना है बच्चों सेशन में? सेवन फिफ्टीन पी एम। ये वाला सेशन हमारा छः सात बजे के पहले पहले फिनिश हो जाएगा, पंद्रह मिनट का टाइम रहेगा, फिर से आ जाना सेशन में, and this session will be hardly for twenty minutes. Twenty minutes में जो तुम्हें ब्रह्मास्त्र देने वाला हूं आज, that can really change, that can really change the way you are preparing in physics, है ना। Physics की दिशा आपकी बदलने वाली है, दिशा और दशा सब बदलने वाली बच्चों। तो ये सेशन तो मिस मत कर देना और ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ, सबके साथ, ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, डेरिवेशंस भी कराएंगे बेटा, डेरिवेशंस भी कराएंगे, बोर्ड्स को थोड़ा पास आने दो। ओ भाई साहब ये क्या है, ये तो बिल्कुल एलियन की तरह दिखाई दे रहा है। ये तेरी आंखें बड़ी बड़ी, ऐसा कोई गाना था क्या? नहीं, ये तेरी आंखें झुकी झुकी थी, ठीक है, कोई नहीं, हमने नया गाना बना दिया अपना, है ना। ये तेरी आंखें बड़ी बड़ी, ये तेरा चेहरा बेकार बेकार, वैसे चेहरा दिख नहीं रहा है, खैर छोड़ो। तो बच्चों पहला टॉपिक जो आज हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है सिंपल microscope, ठीक है। अब ये नाम बड़ा बहुत खतरनाक नाम है microscope, but actually simple microscope कुछ भी नहीं होता। जो आपने मैग्नीफाइंग ग्लास देखा होगा, है ना, आपके स्कूल में था बेटा, स्कूल में इतना बजट था क्या कि मैग्नीफाइंग ग्लास हो? इतना तो रहा होगा बजट, है ना। हाँ, भले उसका यूज हम सिर्फ इतना करते थे कि पेपर जला रहे हैं, है ना, सूखी पत्तियों को जला रहे हैं, वो अलग बात है, वो तो हम बच्चों की क्रिएटिविटी है, इंडियन बच्चों की। बाकी ठीक है, अगर स्कूल वाले अफोर्ड कर सकते थे तो रहता था स्कूल में ये मैग्नीफाइंग ग्लास एक तो लैब के अंदर, है ना। फिर वो ठंड के दिनों में बढ़िया लेके बाहर चले जाओ, है ना, सनलाइट को एकदम सूखी पत्ती पे फोकस कराओ और उसको जला दो। किया होगा ये सब तुम लोगों ने, है ना, किया होगा ये सब तुम लोगों ने। खैर, तो यही चीज़ होती है बेटा सिंपल microscope. हम पढ़ेंगे आज इसकी मैग्नीफाइंग पावर के बारे में, कितना मैग्नीफिकेशन दे सकता है ये आपको, ठीक है।
इसका मैग्निफिकेशन भी देखेंगे बच्चों, रिजॉल्विंग पावर भी देखेंगे microscope का, फिर हम पढ़ेंगे telescope, telescope का भी हम रिजॉल्विंग पावर देखेंगे। microscope में भी दो टाइप के microscope देखने वाले हैं हम लोग, सिंपल microscope देखने वाले हैं और कंपाउंड microscope भी देखने वाले हैं। तो एक्साइटमेंट का लेवल मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है, जबकि ऐसा है नहीं, चैट में ऐसा कम लग रहा था मुझे एक सेकंड के लिए। तो मुझे जल्दी से बेटा गलत साबित कर दो, ढेर सारी एक्साइटमेंट दिखा दो चैट बॉक्स के अंदर, आग लगा दो चैट बॉक्स के अंदर, लाइक कर दो सेशन को फटाफट बच्चों, और ढेर सारे दिल बना दो, और Unacademy NEET Toppers को सब्सक्राइब कर दो बेल आइकन के साथ, ठीक है। ये सारे काम आप कर देंगे तो आपके गौरवाचार्य भी बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे और फिर आपको डिलीवर करेंगे ये टॉपिक सिंपल microscope का, ठीक है। चलो तो हमारी क्लास में से एक बच्चे को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। हमारी क्लास में से एक बच्चे को सेलेक्ट करते हैं, अमन सिंह, ठीक है। अमन सिंह ने यहाँ पे आग भी जला दिया है, चलो ठीक है। तो अमन सिंह क्या है, वो चीजों को देखना चाहते हैं, जैसे बाकी लोग देखना चाहते हैं, हम और आप देखना चाहते हैं, वैसे ही हमारा प्यारा सा बच्चा अमन भी है हमारी क्लास में, वो भी चीज़ों को देखना चाहता है, ठीक है। तो मैंने उससे पूछा कि बेटा बता तो किस रेंज में चीज़ों को देख सकता है। तो ये बात उसको कुछ ज़्यादा चमकी नहीं है ना। उसने बोला किस रेंज में, ये क्या मतलब होता है, रेंज क्या मतलब प्राइस रेंज है क्या कुछ, ये नहीं समझ में आया सर। मैंने क्या, आप क्या पूछ रहे हो सर आप, मतलब मैंने बोला एक बहुत छोटा सा अगर तुम्हारे पास ऑब्जेक्ट हो, बहुत छोटा सा ऑब्जेक्ट है ना, तो कैसे देखना पसंद करोगे? तो उसने बोला आंखों से। अरे मैं ये नहीं कह रहा आंखों से देखना पसंद करोगे, कहाँ रख के देखना पसंद करोगे अगर बहुत छोटा है तो। तो उसने बोला हाँ सर, अब मेरी, मेरे को आपकी बातें चमक रही हैं सर, अगर छोटा ऑब्जेक्ट हुआ ना तो मैं पास से देखना पसंद करूंगा। मैंने बोला ठीक है, पास से देखना पसंद करेगा, ये तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा पास से मतलब कितना पास से, पास से मतलब कितना पास से? कुछ बच्चों को आपने देखा है ऐसे जिनकी बेचारों की आंखें खराब होती हैं, फिर चश्मा वश्मा बाद में लगता है, वो एकदम बुक को ऐसे पढ़ते हैं ऐसे, देखा है बेटा तुम लोगों ने, है ना? तो अगर तुम इतने पास से किसी चीज को देखो तो क्या वो साफ साफ दिखाई देती है? नहीं दिखाई देती, नहीं दिखाई देती बेटा, साफ साफ दिखाई नहीं देती है। तो हमारा जो विजन है ना, उसकी रेंज कुछ इस टाइप से है, देखना। एक, एक तो देखो, एक तो इनफाइनाइट है कि अगर बहुत दूर कोई बड़ा सा ऑब्जेक्ट रखा है तो तुमको दिख जाएगा, तो हम बोलते हैं भाई एक तो रेंज हो गया अपना infinite. Infinite is a relative distance, इसका मतलब ये नहीं है कि तुम स्पेस के अंदर यहीं से बैठे बैठे है ना बढ़िया मार्स को देख रहे हो, अरे मार्स पे क्या चल रहा है, वो देखो एक छोटा सा एलियन इधर से उधर गया, ये देखो दो एलियंस यहाँ पे फाइट कर रहे हैं। इनफाइनाइट का मतलब ये नहीं है कि तुमको उतनी दूर की दूर की चीजें साफ साफ दिख जाएंगी, है ना, रिलेटिव टर्म है, रिलेटिव टर्म है, ठीक है। हाँ मतलब एक तो होता है चलो इनफाइनाइट, और एक होता है बच्चों least distance of distinct vision. क्या बोला सर ने? Least distance of distinct vision, जिसको हम कैपिटल डी लिखते हैं। तो ये होता है वो नजदीक वाला पॉइंट जहां पे आप आसानी से चीजों को पढ़ सकते हो, एटलीस्ट आप देख सकते हो कि क्या है। तो कौन बच्चा बताएगा कितना होता है least distance of distinct vision? 25 kilometre. ओहो हो, least distance of distinct vision 25 kilometre. जरूर उस बच्चे ने टाइपिंग मिस्टेक करी होगी। <laughs> 25 किलोमीटर लीस्ट नहीं होता बेटा, 25 सेंटीमीटर होता है। 25 किलोमीटर तो बहुत ज़्यादा हो गया, वो तो टेक्निकली इनफाइनाइट हो गया। हाँ जी, तो least distance of distinct vision is how much बेटा? 25 सेंटीमीटर। ठीक है, बहुत बढ़िया। देखो छोटी सी चीज को अगर देखना है तो लगभग 25 सेंटीमीटर पे रखो, बड़ी आसानी से बढ़िया से दिखाई देगी वो, है ना। थोड़ा दूर कर दोगे तो छोटी दिखाई देगी, थोड़ा और दूर कर दोगे और छोटी दिखाई देगी। छोटे से ऑब्जेक्ट को देखने के लिए हम क्या करेंगे, 25 सेंटीमीटर पे रखेंगे और देखेंगे उसको, निहारेंगे उसको बड़े प्यार से, ठीक है। तो आओ एक ऑब्जेक्ट रखते हैं और उसको निहारते हैं, ठीक है बेटा, देखना ध्यान से। तो हमने बोला ये अपना ऑब्जेक्ट है, ये देखो ड्र, ये देखो अपना ऑब्जेक्ट, कितना प्यारा ऑब्जेक्ट है देखो, है ना, कितना प्यारा ऑब्जेक्ट। इसकी हाइट एच नॉट है, ठीक है बेटा, इसकी हाइट कितनी है ऑब्जेक्ट की, एच नॉट है। और इसको हमारी आंखें, हमारी प्यारी प्यारी आंखें कितनी दूर से देखना चाहती हैं, डी डिस्टेंस से। तो ये देखो बेटा, ये डी डिस्टेंस है, ये देखो डी यानी कि 25 centimetre, least distance of distinct vision. और हमारी आंखें बहुत खुश कि अरे वाह, ऑब्जेक्ट डी पे रखा है, बहुत बढ़िया, अच्छे से दिखाई देगा। तो ये जो ऑब्जेक्ट है, इन प्यारी प्यारी आंखों पे जो एंगल सबटेंड करता है, ये ऑब्जेक्ट कुछ एंगल सबटेंड करेगा, है ना, तो उसके लिए आप ये ऊपर वाले पॉइंट को इसके साथ ज्वाइन करा दो, ये एंगल कहलाता है बेटा थीटा नॉट। तो किसी एच नॉट हाइट के ऑब्जेक्ट का क्या एंगल सबटेंड होगा इस इस पॉइंट पे आपकी आईज पे, वो एंगल किससे दिया जाएगा बच्चों, देखना आप लिख सकते हो ना tan theta naught is equal to perpendicular by base, है ना, यानी कि एच नॉट बाई डी लिख सकते हैं क्या बेटा, यही एंगल सबटेंड होगा क्या, है ना। और अगर वो एंगल छोटा हुआ, अगर वो एंगल छोटू सा हुआ जो कि जनरली होता है, तो आप क्या बोलेंगे, छोटा सा ऑब्जेक्ट लिया ना, कैसा ऑब्जेक्ट लिया, मैंने बोला था छोटू सा ऑब्जेक्ट लिया है, तो एंगल भी कैसा होगा, छोटू सा होगा। तो बेटा tan थीटा को एक छोटू से एंगल के लिए थीटा नॉट लिख लेते हैं। बात समझ में आ रही है क्या? अगर tan थीटा लिखा हुआ है और अगर वो एंगल छोटा है तो अप्रोक्सीमेट कर सकते हो थीटा नॉट पे, तो ये आ जाता है बच्चों H naught divided by D. Okay, एक बार जल्दी से चैट बॉक्स में दिल बनाते हुए सर को बता दीजिए कि क्या बात समझ में आ गई। एक छोटा सा ऑब्जेक्ट जिसको डी डिस्टेंस पे रखा गया है प्यारे बच्चों, वो इतना एंगल सबटेंड करता है H naught divided by D, है ना। यस सर, बहुत बढ़िया। लेकिन हमारे साथ हो गई ट्रेजेडी, हम ऑब्जेक्ट को छोटा लेते लेते इतना छोटा ले लिए कि वो यहां से भी ना दिखे हमें आसानी से। हो सकता है ना ऐसा, <laughs> बहुत छोटा है यार, बहुत छोटा है, तो नेकेड आईज फेल हो जाएंगी वहां पे। नेकेड आईज बोलेंगी भाई साहब ज्यादा मेरे साथ मजाक मत करो, ठीक है डी जो है वो least distance of distant vision है, यहाँ पे एक अच्छे खासे साइज के ऑब्जेक्ट को मैं देख सकती हूँ, तुम अलग ही मजाक कर रहे हो मेरे साथ, इतना छोटा सा ऑब्जेक्ट रख दिया और कहते हो लो डी पे रखा है देखो, ऐसे कैसे देख लूंगी मैं, है ना, बहुत छोटी है वो डिस्टेंस, ऐसा हमारी आंखें कह रही है, प्यारी प्यारी आंखें हैं। हमने बोला अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, आंखें तुम परेशान मत होना, हम कुछ करते हैं तुम्हारे लिए, ठीक है। तब हमने सोचा कि भाई साहब अगर इसके बीच में एक लेंस रख दिया जाए, है ना, अगर इसके बीच में एक लेंस रख दिया जाए तो लेंस तो कई बार मैग्नीफाइंग इमेज बनाता है। अरे हाँ, ये कर सकते हैं अपन, कोई बात नहीं, हमारी प्यारी आंखें हैं, आप बिल्कुल परेशान मत होइए, छोटा ऑब्जेक्ट हम आपको दिखाएंगे, लेकिन ऐसे नेकेड आइज में तो आप देख नहीं पाओगे, तो बीच में हम लेंस रखेंगे। उसी लेंस को बोलते हैं बच्चों सिंपल microscope. इसी कॉम्बिनेशन को या फिर उसी लेंस को आप बोलते हो सिंपल microscope. अब देखना ये सिंपल microscope कैसे इस चीज को मैग्नीफाई करेगा, पूरा मस्त तरीके से समझाता हूं, ठीक है बच्चों। सिंपल microscope आया, उसने बोला अच्छा तुम्हें मैग्नीफिकेशन चाहिए, हमने बोला हाँ चाहिए। वो कहता है देखो मेरे पास दो ऑप्शन है, मैं दो जगह इमेज बना सकता हूं जो तुम्हें दिख जाएंगी, या फिर ऐसा कह लो कि दो लोकेशंस हैं, एक्सट्रीम लोकेशंस हैं, बीच में तो तुमको इमेज दिखेगी ही, बट उन दो एक्सट्रीम लोकेशंस में भी दिख जाएगी। मैंने बोला अच्छा ये कौन सी दो लोकेशंस हैं? उसने बोला एक तो मैं इनफाइनाइट पे बना सकता हूँ, एक मैं फिर से डी पे बना सकता हूँ। हमने बोला अच्छा क्या नया बता रहे हो, स्टाइल मार के बता रहे हो बड़ा, ये तो अभी अभी बता दिया था गौरवाचार्य ने कि दो चीजें हैं जो हमें दिख सकती हैं, दो एक्सट्रीम कंडीशन है, एक तो ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे रखा हो, एक तो ऑब्जेक्ट डी पे रखा हो। अब ये microscope आगे क्या स्टाइल मार रहा है, बोलता है मैं तो इमेज बनाऊंगा, कहाँ बनाओगे, एक इन्फिनिटी पे एक डी पे। हमने बोला अच्छा, मेरे बहुत सारे बच्चों को क्लास में डाउट हुआ कि यार ये तो वही काम कर रहा है जो पहले भी हुआ था, डी पे तो ऑलरेडी मेरा ऑब्जेक्ट रखा था, इमेज भी वो डी पे ही बना रहा है, सच में मैग्निफिकेशन हो जाएगा क्या, सच में मुझे ये एंगल ज्यादा दिखेगा क्या? आइए let's find out, let's find out बेटा कि क्या सच में हमारे लिए microscope किसी काम का है। वैसा तो आपको पता ही है कि काम का है, है ना। तो चलिए यहाँ पे दो केसेस होंगे बच्चों। कौन कौन से दो केसेस होंगे बेटा? एक केस होगा जब इमेज कहां पे बने, इनफाइनाइट पे बने, और एक केस होगा बच-, जब इमेज बच्चों डी पे बने, ठीक है। तो एक स्लाइड मैंने यहाँ पे ऐड करी थी ना, आ, चलो इसी स्लाइड को मैं यूज कर लेता हूँ, ठीक है बेटा, इसी स्लाइड को मैं यूज कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं चीज़ें हटा देता हूँ थोड़ा, डी की वैल्यू आपको पता ही है, ठीक है। ये मैं यहाँ पे फिर से एक बार लिख दूंगा, डोंट वरी, ठीक है बच्चों, डोंट वरी, सब फिर से लिख दूंगा। हाँ जी, अरे फोकस कर रहे हो नहीं कर रहे तुम लोग? एनर्जी दिखाओ चैट बॉक्स में, ऐसे नहीं चलेगा, पूरी कहानी तो सुना रहा हूँ तुम्हें बढ़िया, है ना। ये देखो बच्चों, ये नेकेड आइज से जो एंगल दिखा वो वाला एंगल था, ठीक है। अब हमने क्या बोला, अब हमने बोला कि भाई हमें एक लेंस रखना है और वहां पे दो केसेस बनने वाले हैं। पहला केस जो बन रहा है बच्चों, वहां पे हम बोल रहे हैं, चलो केस वन इसी स्लाइड में बस करेंगे, है ना, तो ये वाली लाइन में हटा ही देता हूँ, चलो इसको हटा देते हैं, ठीक है। बोर्ड वर्क बढ़िया साफ सुथरा प्यारा सा होना चाहिए ताकि हमारे प्यारे प्यारे बच्चे सब कुछ आसानी से देख पाए, समझ पाए, है ना बच्चों। आओ केस वन करते हैं बच्चों। केस नंबर वन होता है जब इमेज कहाँ पे बनती है, इमेज एट इन्फिनिटी, ठीक है, इमेज एट इन्फिनिटी, बहुत दूर।
इसको प्यार से नॉर्मल एडजस्टमेंट बोला जाता है, नॉर्मल एडजस्टमेंट भी बोला जाता है बच्चों इसको, और नॉर्मल एडजस्टमेंट है ना। और बच्चों एक बात मैं और आपको बता दूं कि जो आपकी सिलियरी मसल्स होती है ना आंखों की, वो सबसे कम स्ट्रेन होती है, उन पे जोर सबसे कम पड़ता है अगर इमेज इन्फिनिटी पे रखी है। आप सोचो ना, जैसे आप बीच में जाते हो तो ऐसे समंदर को देखते हो, बहुत दूर दूर तक है, कितना अच्छा लगता है, कितना रिलैक्सिंग लगता है देखना। कभी सोचा है क्यों लगता है? हमारी आंखें बहुत कम स्ट्रेन होती हैं, आराम से देख पाते हैं हम, क्योंकि ऑब्जेक्ट बहुत दूर तक फैला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी आंखों में सबसे कम स्ट्रेन पड़ता है, तो यहाँ पे आप ये भी कह सकते हैं कि आईज आर लीस्ट स्ट्रेन्ड, है ना, लीस्ट स्ट्रेन्ड, ठीक है बच्चों। क्योंकि कई बार ना क्वेश्चन में यही लिखा होता है कि in that condition when eyes are least strained, तो इससे ये बात आपको समझनी होती है बेटा कि लीस्ट स्ट्रेन्ड का मतलब क्या है, इनफाइनाइट पे इमेज बन रही है, ठीक है। अच्छा, फिर हमने बोला लेंस अंकल को बुलाया जाए, भाई बड़ा स्टाइल मार रहे थे, लेंस अंकल आ जाओ, हाजिर हो लेंस। तो लेंस हो गया हाजिर, उसने बोला अच्छा ये लो मैं मैग्निफिकेशन करा के दूंगा, ये ऐसा प्रॉमिस करता है। इसका जो फोकल लेंथ होता है ना काफी शॉर्ट होता है, focal length is very small, ठीक है। फोकल लेंथ जितना कम रखोगे ना बेटा उतना ज्यादा मैग्निफिकेशन मिलता है, इसलिए हम फोकल लेंथ को बहुत स्मॉल रखते हैं, ठीक है। अब देखना ध्यान से, ठीक है बेटा, ध्यान से देखते जाना, मजा आएगा तुम्हें। अगर ये आपका लेंस है, है ना, मान लो यहां कहीं पे आपका ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, बेटा बताइए ऑब्जेक्ट को कौन से पॉइंट पे रखना चाहिए ताकि इमेज इन्फिनिटी पे मिले, क्योंकि वही तो कंडीशन है, इमेज एट इन्फिनिटी बेटा, तो ऑब्जेक्ट कहां पे रखा होना चाहिए कि इमेज इन्फिनिटी पे मिले? ऑब्जेक्ट रखा होना चाहिए सर फोकस पे। ऑब्जेक्ट कहां रखा होना चाहिए बेटा? फोकस पे रखा होना चाहिए। बहुत बढ़िया, ये तो बात मुझे समझ में आई, सही बात बोल रहे हैं मेरे बच्चे बिल्कुल। तो बेटा इमेज का फॉर्मेशन कैसे होगा देखना, यहां से एक रे ऐसे जाएगी, ठीक है, ये रिफ्रैक्शन के बाद कुछ ऐसे चली जाएगी, और एक रे हो सकता है इस पॉइंट पे डायरेक्ट जाए और ये रिफ्रैक्शन के बाद ऐसे चली जाए। बेटा ये देखो दोनों रिफ्रैक्शन वाली रेस क्या एक दूसरे के पैरेलल हैं? बिल्कुल हैं सर पैरेलल। तो पैरेलल रेस कहाँ पे जाके इंटरसेक्ट करेंगी टेक्निकली? इनफाइनाइट पे। तो यहीं कहीं इनफाइनाइट पे आपको इमेज मिलेगी। तो पहला प्रॉमिस लेंस ने हमारा पूरा कर दिया। लेंस बोल रहा है मैंने बोला था ना, देखो बना तो दिया इमेज इन्फिनिटी पे। हमने बोला अच्छा तुम्हें क्या लगता है हमने लेंस को इसलिए बुलाया था कि इन्फिनिटी पे इमेज बने? हमने उसको याद दिलाया कि भाई तू अपना दूसरा प्रॉमिस मत भूलियो, तेरा काम है मैग्निफिकेशन, ये बता कि मैग्निफिकेशन तूने कराया क्या? तो उसने बोला अच्छा अभी बताता हूं।
मैग्निफिकेशन कराया कि नहीं अभी बताता हूँ, ठीक है। तो देखो अब ये जो हमारी प्यारी प्यारी आंखें हैं, है ना, इधर जो आंखें हैं हमारी जो इमेज को देखना चाह रही हैं बेटा, उस पर अब कितना एंगल सबटेंड हो रहा है आपको पता है क्या? देखना ध्यान से, ठीक है। ऑब्जेक्ट का क्या एंगल इन आंखों में सबटेंड हो रहा है, सबटेंड हो रहा है बच्चों? ये वाला एंगल सही है क्या? थीटा इमेज बोलते हैं इसको, ध्यान से सुनिएगा। अब कौन सा एंगल सबटेंड हो रहा है एक्स एक्सिस से? थीटा इमेज, ये वाला एंगल। हमने बोला अच्छा चलो निकालते हैं इस एंगल को कितना है। ये तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हो गया है ना बच्चों, ये तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हो गया, वो तो ऑब्जेक्ट है हमारा। तो बच्चों अब वो थीटा कितना है, theta of image, angle subtended by image कितना है बच्चों? देखो अब वो है H naught divided by F. हमने बोला ये क्या एच नॉट बाई एफ, इससे कैसे पता चल रहा है कि मैग्निफिकेशन हुआ? तो लेंस ने बोला देखो नमूनो देखो, तुमने पहले ही फोकल लेंथ बहुत स्मॉल लिया है, बहुत स्मॉल लिया है फोकल लेंथ। पुराना मैग्निफिकेशन कहता है एच नॉट बाई डी, नया मैग्निफिकेशन कहता है, मतलब नया एंगल कहता है एच नॉट बाई एफ। अब खुद ही विचार कर लो कि क्या एफ की वैल्यू कम होगी डी से? हाँ बहुत कम है, बहुत कम है एफ की वैल्यू। तो क्योंकि एफ की वैल्यू कम है ये एंगल ज्यादा होगा। और लेंस ने अगली बात बोली कि निकाल लो तुम मैग्निफिकेशन। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है theta image upon theta object. जैसे वहां height of image upon height of object लेते थे, यहाँ पे theta image upon theta object लेते हैं। तो हमने बोला अच्छा आइए देखते हैं। तो थीटा इमेज आ रहा है एच नॉट बाई एफ, सही है, यहाँ से डिवाइडेड बाई थीटा ऑब्जेक्ट, मतलब नेकेड आइज से कितना एंगल मिल रहा था, तो नेकेड आइज वाला हो गया एच नॉट बाई डी, तो यहाँ पे है ना बेटा डी ऊपर चला जाएगा और नीचे आ जाएगा आपका H naught. H naught H naught cancel हो गए, ऑब्जेक्ट की साइज के इंडिपेंडेंट आएगा मैग्निफिकेशन। और मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला आया बच्चों डी बाई एफ। और जहां पे क्योंकि फोकल लेंथ बहुत स्मॉल है, डिनोमिनेटर कम होगा, मैग्निफिकेशन काफी ज्यादा मिलने वाला है, यानी कि ये वैल्यू ग्रेटर देन वन है। आहा हा, मुझे तो जबरदस्त वाली फील आई है बच्चों, तुम अपना बताओ, तुम्हें भी जबरदस्त वाली फील आई है क्या? तो बताओ सिंपल microscope का मैग्निफिकेशन कितना होता है अगर इमेज इंफिनिटी पे बने? डी बाई एफ होता है, डी बाई एफ होता है। ऐसे काम नहीं चलेगा, एनर्जी दिखाओ, ऐसे काम नहीं चलेगा बेटा, एनर्जी दिखाओ चैट बॉक्स में, ये गलत बात है। सर इतना मन लगा के आपको पढ़ा रहे हैं तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप एनर्जी दिखाओ चैट बॉक्स के अंदर, है ना, ये गलत बात है बच्चों। Come on come on everyone, okay चलिए बहुत बढ़िया, फील आ गई है ना, फील आ गई। लाइक करो बेटा सेशन को, है ना, लाइक करो। ऑलमोस्ट 500 आर वॉचिंग, लेकिन लाइक्स उससे कम है, ये गलत बात है। हमेशा जितने बच्चे देख रहे हैं लाइक्स उससे ज़्यादा होने चाहिए। फटाफट लाइक करिए सेशन को, फिर मैं आपको नेक्स्ट केस बताता हूँ। आग क्लियर, आर यू लाइव? ये सवाल कब मुझे छोड़ेगा? तुमने सुना है वो बॉलीवुड का गाना, ये लाल रंग कब मुझे छोड़ेगा? मैं बस इसी फिराक में हूँ कि ये सवाल मुझे कब छोड़ेगा। आर यू लाइव? कुछ बच्चे मुझे मैसेज भी कर रहे थे, नौ बार किया है। <laughs> कि सर वो बोर्ड कहाँ गया, बोर्ड आने वाला था ना यहाँ पे, है ना, I am live वाला। हाँ देखो एक बहुत लेजेंडरी एक्टर हैं, है ना, बॉलीवुड में, मिथुन चक्रवर्ती, तो वो बोलते थे I am a disco dancer. <laughs> मुझे बोलना पड़ेगा I am a live teacher, है ना, I am a live teacher. तुम तुम्हारे रहते यही होगा टीचर्स का बस। जैसे वो डिस्को डांसर वाले गाने में पूरा है ना चारों तरफ ऐसे लाइट्स ही लाइट्स, ब्लैक जैकेट लेदर की, और फिर उनका पूरा डांस चलता था, जिंदगी मेरा गाना। तो मैं भी ऐसे ही पढ़ाऊंगा, जिंदगी है पढ़ाना, है ना, I am a life teacher. चलो आओ आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हाँ <laughs> नेक्स्ट टॉपिक जो है बच्चों हमारा वो है मैग्निफिकेशन ऑफ सिंपल microscope. लेकिन अब इमेज कहाँ पे चाहिए बेटा बताओ, अब इमेज कहाँ पे चाहिए हमें? केस टू में हमें इमेज चाहिए एट डी। कहाँ पे चाहिए? एट डी चाहिए, डी पे चाहिए हमें इमेज, ठीक है, इन्फिनिटी पे तो नहीं चाहिए। तो इस केस में बच्चों ऑब्जेक्ट को फोकस में रखना अच्छा है या बुरी बात है फोकस पे रखना? अरे यार अगर तुम फोकस पे रख दोगे तो इमेज तो इन्फिनिटी पे बन जाएगी, है ना। थोड़ा इमेज फॉर्मेशन पढ़ा है ना बेटा लेंस का, इन्फिनिटी पे बन जाएगी अगर फोकस पे रख दिया। इस बार मुझे चाहिए ही नहीं इन्फिनिटी पे, तो मैं क्यों फोकस पे रखूं? मती थोड़ी ना मारी गई मेरी कि मैं फोकस पे रखूंगा, नहीं रखूंगा बेटा फोकस पे। और मैग्निफिकेशन भी चाहिए मेरे को, तो अगर मैग्निफिकेशन चाहिए ना तो इसको फोकस और पोल के बीच में रखना पड़ता है, या फिर आप कह लो फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रखना पड़ता है। तो देखिए ये हमारा प्यारा ऑब्जेक्ट, आ हा हा क्या तो ऑब्जेक्ट है, देखो यहाँ पे रखा हुआ है बच्चों, ठीक है। अब देखो मैं इसको फटाफट जरा किल कर देता हूँ, ठीक है बेटा। चलो देखो बच्चों, अब यहाँ पे हमारी प्यारी प्यारी आंखें जो इस ऑब्जेक्ट को देखना चाहती हैं, है ना, आंखें गड़ा के बिल्कुल देखना चाहती हैं, इमेज देखना चाहती हैं। तो बच्चों इस बार ये एंगल ये वाला बनेगा थीटा इमेज का, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं थीटा इमेज कितना होगा, ठीक है बेटा, देखना ध्यान से देखना। ये जो डिस्टेंस होता है जहां पे ऑब्जेक्ट रखा होता है, ये जो डिस्टेंस होता है बच्चों जहां पे ऑब्जेक्ट रखा होता है, क्या हम उसको यू नॉट बोलते हैं बेटा? यू नॉट बोल सकते हैं क्या बच्चों? देखो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस नमूनो, अरे ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस बेटा यू नॉट लिख सकते हैं ना? हाँ सर लिख सकते हैं। ये अपनी इमेज बनी है, ये क्या है, अपनी इमेज बनी है। तो इमेज का डिस्टेंस क्या हो जाएगा? वो डी हो जाएगा। डी हो जाएगा क्या? बिल्कुल हो जाएगा सर, वो डी हो जाएगा। और क्योंकि रेज इस तरफ जा रही है राइट की तरफ, तो ये अपना पॉजिटिव डायरेक्शन हो जाएगा। अरे बात समझ में आ रही है क्या? रेज तो इधर जा रही है ना, रेज तो इधर जा रही है, तो वो पॉजिटिव डायरेक्शन है। तो बच्चों सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे थीटा इमेज लिखते हैं, कितना एंगल सबटेंड हुआ। अब वैसे तो टेक्निकली आपको ऐसे निकालना चाहिए था ये वाला एंगल इस बड़े ट्राइंगल का, लेकिन बेटा इतना ट्राइंगल तो आपने बेसिकली पढ़ा ही होगा, इतना ज्योमेट्री तो।
आप चाहे इसका एंगल निकालो यहाँ पे, चाहे छोटे वाले से एंगल निकाल लो, एक ही बात है क्या? ये देखो, है ना, कॉन्करेंट ट्रायंगल्स, इसका एंगल निकाल लो चाहे बड़े वाले से निकाल लो। तो छोटे वाले से निकालेंगे हम लोग और हम लोग लिखेंगे बच्चों theta image is equal to, क्योंकि ये हाइट मुझे पता है ना, ऑब्जेक्ट की हाइट मुझे पता है, तो मैं लिखूंगा height of object divided by U naught. बेटा ये सबको बात चमकी क्या? ये क्या सबको बात चमकी क्या? टेक्निकली तो हमें इमेज का मतलब एंगल चाहिए, तो हमें ये हाइट डिवाइडेड बाई डी करना चाहिए था। अरे लेकिन इमेज की हाइट पता ही नहीं है, इमेज की हाइट पता होती तो मैं इतना क्यों करता, मैग्निफिकेशन मेरे को ऑलरेडी मिल जाता है ना, नहीं पता है बेटा, तो यहां से निकाल लिया, एक ही बात तो है। तो हमारा थीटा आई आ गया बच्चों H O divided by U naught, ठीक है। अब देखना ध्यान से, इसके बाद सर ने क्या क्या सोचा और क्या क्या किया, ठीक है, ध्यान से देखते जाना बच्चों। इसके बाद कंपाउंड microscope तुम्हारे लिए ऐसे क्लियर हो जाएगा, एक बार ये डेरिवेशन बस आप सीख लो, ठीक है बच्चों। यहाँ पे मिरर फॉर्मूला लगाया जा सकता है क्या? बिल्कुल लगाया जा सकता है सर। इमेज का डिस्टेंस यानी कि v is equal to minus D, check करो सही है, इमेज बनना चाहिए d पे लेफ्ट की तरफ, तो माइनस डी। ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस बेटा, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस बेटा माइनस you not, ठीक है ना, अरे ये भी तो नेगेटिव है, इधर है लेफ्ट की तरफ माइनस you not, और फोकल लेंथ हो गया आपका एफ, है ना, focal length is F, positive focal length आएगा। जब आप इसमें मिरर फॉर्मूला लगाएंगे, जब आप यहाँ पे बेटा क्या लगाएंगे, मिरर फॉर्मूला लगाएंगे, तो मिरर फॉर्मूला होता है one upon U equal to one upon V minus one upon F, सही है, ये मिरर फॉर्मूला होता है ना बच्चों? हाँ सर होता है। तो यहाँ पे आप लिखो माइनस you not, यहाँ पे आप लिखो माइनस वन बाई डी, क्योंकि v is minus D, और यहाँ पे आप लिखो माइनस वन बाई एफ। अब देखना सर क्या कर रहे हैं, क्या तीनों तरफ माइनस है हर जगह, यहाँ भी माइनस, यहाँ भी माइनस, यहाँ भी माइनस, दोनों तरफ माइनस को बाहर लेके कैंसिल कर दो या फिर दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, तो आपको आंसर यहां से मिलेगा one upon U naught is equal to one upon D plus one upon F. सही चल रहा है क्या बच्चों? देखो सिर्फ माइनस हटाया बेटा और कुछ नहीं किया है, ठीक है, सिर्फ माइनस हटाया कुछ नहीं किया है। और अब मैं क्या कर रहा हूं, दोनों तरफ डी से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, है ना, दोनों तरफ, ठीक है बेटा। तो यहां पे क्या आ जाएगा देखो, डी अपॉन म्यू नॉट आ जाएगा क्या, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाएगा बच्चों देखो, डी अपॉन डी वन हो जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा आपका डी अपॉन एफ। दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दिया, कर सकते हैं ना। ये डी अपॉन डी हो गया वन, तो आपको मिला D by mu naught, mu naught लिख लो, is equal to D by F plus one. अरे सही है, कंफ्यूज कंफ्यूज तो नहीं हुए ना? डिटेल में करा रहा हूं तो मजा आ रहा है ना, या फिर सीधा फॉर्मूला बता के आगे बढ़ जाऊं? यार एक बार तो फॉर्मूला समझ सकते हो ना कैसे आया है, बाद में भले आप कंपाउंड में सीधा फॉर्मूला देख लेना। कुछ नहीं किया यार, मिरर फॉर्मूला लगाया है, ये आ गया। अब देखना ये सर ने क्यों किया, आखिर क्यों किया, तो मैं बहुत दुख हो रहा है अंदर ही अंदर, क्यों कर रहे हो सर आप ऐसा, mirror formula sorry lens formula क्यों लगा रहे हो यहाँ पे? अब देखो मैं बताता हूँ क्यों लगा रहा हूँ। ये थीटा आई आया बच्चों, ये थीटा ही आया है ना, और थीटा ओ क्या होता है बेटा? नेकेड आइस वाला, याद है? नेकेड आइस वाला एच नॉट बाई डी होता है। देखो तो थीटा ओ को हमने लिखा एच नॉट बाई डी। अच्छा सर, मैग्निफिकेशन क्या होता है? मैग्निफिकेशन होता है sir theta image upon theta object, है ना। तो लिखो जरा H O by U naught, ये हो गया थीटा इमेज इनटू ये हो जाएगा डिवाइड में तो ऊपर डी और नीचे H naught, H naught H naught cancel, magnification is D by U naught, और D by U naught sir ने ऑलरेडी निकाल के रखा हुआ है। स्मार्ट टीचर, देख रहे हो, पहले ही निकाल के रखा था डी बाई यू नॉट, देखा बेटा। तो magnification D by U naught आया, लेकिन मैग्निफिकेशन यानी कि डी बाई यू नॉट किसके बराबर है? One plus D upon F के। तो यहां से अपना मैग्निफिकेशन बन गया बच्चों one plus D upon F. That's it, done and dusted. देख लो एक बार, कोई परेशानी है तो देख लो बेटा जल्दी से, परेशानी होनी नहीं चाहिए तुम्हें, है ना। तुम ट्वेल्थ ग्रेड में आ गए हो, इतना फोकस का लेवल तो तुम्हारा होना चाहिए कि सर जो भी स्टेप्स कर रहे हैं उसको एक बार फॉलो तो करो कम से कम। ऐसे कैसे काम चलेगा नहीं तो बच्चों, है ना, ऐसे नहीं काम चलेगा बेटा। फील ही फील आ गई ना, देखो क्या ही किया है सर ने, क्या ही किया है बेटा। थीटा इमेज लिखा, H O divided by U naught हुआ, थीटा ऑब्जेक्ट पहले से पता है H naught by D, naked eyes वाला, दोनों का रेशियो लोगे तो मैग्निफिकेशन मिलेगा, तो magnification D by U naught हुआ। डी बाई यू नॉट को कैसे कैलकुलेट किया गया? लेंस फॉर्मूला लगा के डी बाई यू नॉट निकाल लिया सर ने, वन plus D by F. अब ध्यान से सुनो, अब ध्यान से सुनना, अगर ये सिंपल microscope है, अगर ये सिंपल microscope है और अगर आप इमेज इंफिनिटी पे बनाते हैं तो मैग्निफिकेशन डी बाई एफ मिलता है। D is least distance of distinct vision, F is the focal length. और अगर सिंपल microscope में इमेज डी पे बनाते हैं आप तो मैग्निफिकेशन मिलता है बच्चों one plus D by F. NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला जरूरी है, बट क्या फिर भी सर ने ये सिखा दिया कि कैसे निकाला जाता है? यस, तो कुछ एक्स्ट्रा मिले तो खुश होना चाहिए, ये नहीं सोचना चाहिए कि सर पता नहीं क्यों डेरिवेशन करवा रहे हैं, हमें तो चाहिए नहीं डेरिवेशन। बेटा डेरिवेशन भी लो, उसी से तो फील आती है कि कैसे हुई थी चीजें। कंपाउंड में परेशान नहीं करूंगा, कंपाउंड में डायरेक्ट फॉर्मूला बता दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। यस एवरीवन, तो कब होता है one plus D by F? जब image it is at D, image it is at D, ठीक है। और कब होता है मैग्निफिकेशन बेटा डी अपॉन एफ? जब इमेज होता है बच्चों इंफिनिटी पे, ठीक है। दो cases, normal adjustment, magnification D by F, direct question आएगा, वैल्यूज रखनी है, आंसर लाना है। अगर इमेज डी पे फॉर्म होती है, नॉर्मल एडजस्टमेंट नहीं है, डी पे फॉर्म होती है, तो one plus D by F, done and dusted, ठीक है।
अब देखना ध्यान से, लेंस से हम बड़ा खु-, बड़े खुश हुए कि भाई साहब तुमने तो बड़ा अच्छा मैग्निफिकेशन दिया, और जब कोई कुछ देता है तो लालच बढ़ता जाता है, हमारा लालच बढ़ गया। अच्छा, हमने बोला लेंस अंकल, लेंस अंकल हमें ना और मैग्निफिकेशन चाहिए, और मैग्निफिकेशन। तो लेंस ने बोला सब्र करो, पागल हो क्या, फोकल लेंथ को बहुत ज़्यादा कम नहीं किया जा सकता है, ब्लर्ड इमेज मिल जाती है, ढंग से इमेज फॉर्मेशन नहीं होगा, बहुत कम कर दोगे फोकल लेंथ को तो, तो जितना मिला उसमें खुश रहो। हमने बोला अच्छा ऐसा भी है, तब तो ये सिंपल microscope बहुत ज़्यादा मैग्निफिकेशन नहीं दे सकता है ना, फोकल लेंथ की वैल्यू लिमिटेड है, बहुत कम मैं कर नहीं सकता, और मैग्निफिकेशन बढ़ाने के लिए मुझे फोकल लेंथ बहुत कम करना पड़ता। ये पहले ही इन्होंने हाथ खड़े कर दिए, नहीं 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 ये नहीं हो पाएगा, बहुत कम नहीं कर सकते तुम। ओके, तो हमने क्या बोला फिर, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम कंपाउंड microscope बना लेंगे। लो, है ना बेटा, ये यहाँ पे सिंपल गलत लिखा हुआ है, प्लीज डोंट माइंड, है ना, ये कंपाउंड है। हमने क्या बोला बच्चों, हम कंपाउंड microscope की हेल्प ले लेंगे, आप रहने दो, आपसे नहीं हो पा रहा है तो ठीक है। अब ये कंपाउंड microscope की कहानी क्या है, वो वाला microscope देखा है लैब में होता है, जो आपके स्कूल में भी रहा होगा, ऐसे वाला देखा है बेटा, ऐसे कुछ होता है ना, यहाँ पे ये फिक्स्ड होता है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखते हैं, यहाँ से आता है लेंस, है ना, और फिर ऐसे आंखें गड़ा के आप देखते हो उसको, देखा होगा ना, स्कूल में होता है बच्चों ये, स्कूल में यही वाला तो होता है क्योंकि ये सबसे सस्ता होता है, ठीक है, यही वाला कराते हैं। खैर, तो बच्चों यहाँ पे दो लेंस होते हैं। सिंपल microscope में कितने लेंस थे बेटा, एक लेंस था, है ना, यहाँ पे दो लेंस होते हैं। दो लेंस होते हैं, एक होता है आपका ऑब्जेक्टिव लेंस जो ऑब्जेक्ट के पास रखा होता है, और एक होता है आई पीस लेंस जहां पे आप आंखें लगाते हैं ऐसे। क्या डायग्राम बनाया था ना? <laughs> हाँ बेटा तुम मजाक उड़ा रहे हो, ठीक है ठीक है, अब क्या करूं, मैं बायो नहीं पढ़ाता, मैं नहीं बना सकता अच्छे डायग्राम्स, तो ठीक है क्या कर सकता हूं मैं, इट्स ओके, चलता है काम। मेरी बात तुम तक पहुंच गई ना, वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। हाँ, तो ऑब्जेक्टिव है और आई पीस है। अब देखना बच्चों, मैं अगर आपको इसके पीछे का बेसिक आइडिया बताऊं, देखना कितनी जल्दी कंपाउंड हो जाएगा। तुम बोलोगे सर सिंपल से भी आसान है कंपाउंड, तो ऐसा बोलोगे तुम। देखना ये जो आई पीस है ना, आई पीस लेंस जो है ना, ये एक्चुअली हमारा सिंपल microscope ही है, ठीक है। सिंपल microscope क्या होता है, एक लेंस होता है, तो ये सिंपल microscope ही है, ऐसा समझ लो आप। और हम सिंपल microscope की थोड़ी हेल्प कर रहे हैं एक और लेंस लगा के, पहले ही एक और लेंस लगा दिया पहले ही, तो देखना क्या क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट जब आप रखोगे इस लेंस के सामने, तो ये लेंस उसको पहले थोड़ा मैग्नीफाई कर देगा, क्योंकि लेंस का काम ही है थोड़ा मैग्नीफाई करना, ठीक है। तो देखो ये जो ऑब्जेक्ट की हाइट थी ना, अब ये इन्वर्टेड इमेज देके थोड़ा इंक्रीज कर दिया उसने हाइट को, ठीक है। और फिर वो कंसेप्ट आपने सीखा है ना कि ये इसके लिए तो इमेज है, इसके लिए तो इमेज है, लेकिन इसके लिए ऑब्जेक्ट हो जाता है। तो इन भाई साहब को पहले ही थोड़ा मैग्निफिकेशन मिल गया, पहले ही थोड़ा मैग्निफिकेशन मिल गया, पहले ही ऑब्जेक्ट थोड़ा बड़ा हो चुका है, पहले ही उसकी इमेज थोड़ी बड़ी बन चुकी है। अब ये उसको थोड़ा और मैग्नीफाई कर देते हैं। तो how many stages of magnification is happening? Two. पहला मैग्निफिकेशन कौन कराता है? ऑब्जेक्टिव लेंस। वो एक बड़ी इमेज बना के देता है। उस बड़ी इमेज को और ज्यादा मैग्नीफाई कौन कराता है? आपका ये वाला लेंस, आई पीस लेंस, जिसको आप सिंपल microscope भी कह सकते हैं। अब देखना मैं फॉर्मूला तुम्हें कैसे याद करवाता हूं, ठीक है बच्चों। बताओ, किसी लेंस में मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला ये होता है क्या? V O divided by U O होता है क्या? V by you बेटा, ओ ओ इसलिए लगाया क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव लेंस है, तो ओ फॉर ऑब्जेक्टिव कह लो, ठीक है। तो V O upon U O होता है क्या? सभी ने पढ़ा है ना? हाँ सर। तो देखो इस लेंस के लिए U O is the object distance, V O is the image distance, दिख रहा है ना? ये देखो, तो ये जो मैग्निफिकेशन है ये पहले वाले का हो गया, ऑब्जेक्टिव का मैग्निफिकेशन हो गया। आपको क्या करना है, टोटल मैग्निफिकेशन के लिए ऑब्जेक्टिव का मैग्निफिकेशन मल्टीप्लाइड बाय आईपीस का मैग्निफिकेशन करना होता है। अब देखना, ऑब्जेक्टिव का मैग्निफिकेशन क्या इतना ही होगा? वीओ बाई यूओ होगा? हाँ सर बिल्कुल होगा। और आईपीस का मैग्निफिकेशन अभी अभी डेराइव किया है, क्या आईपीस ही सिंपल microscope है? क्या गंगाधरी शक्तिमान है? हाँ सर। तो आईपीस का मैग्निफिकेशन डी बाई एफ भी हो सकता है, और ऐसा भी लिख सकते हैं VO by UO, eyepiece का magnification one plus D by F भी हो सकता है। अब आप खुद ही बता दोगे, आप खुद ही बता दोगे कि डी बाई एफ हम लोग कब लिखते हैं? जब नॉर्मल एडजस्टमेंट होता है, है ना, यानी कि इमेज एट इंफिनिटी, सही है। और one plus D by F हम कब लिखते हैं बेटा? जब इमेज कहां पे बन जाती है? एट डी बन जाती है। डन एंड डस्टेड, खत्म खत्म, नीट के हिसाब से खत्म, टॉपिक द एंड, टॉपिक बेटा द एंड हो गया, देख लो एक बार, ठीक है। तो देख लो सिंपल तो है, दो लेंसेज हैं, ऑब्जेक्टिव है और आईपीस है। पहला स्टेज का मैग्निफिकेशन ऑब्जेक्टिव ने कराया, आंसर हुआ V naught by U naught. दूसरा मैग्निफिकेशन आईपीस ने कराया, आंसर हुआ डी बाई एफ, अगर इंफिनिटी वाला केस है तो। और अगर एट डी वाला केस है तो आंसर क्या होगा? One plus D by F. अरे फील आई है, है ना? कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर हम तो थोड़ा कंफ्यूज हो गए, सर हमें थोड़ा कम मजा आया है। देखो जैसे ही तुम्हें डेरिवेशन कराना शुरू कर देते हैं ना हम लोग, जैसे ही तुम्हें बताने लग जाते हैं ना कि कोई चीज़ क्यों हुई है, थोड़ा सा भी जैसे डिटेल में जाते हैं बेटा, तुम पेशेंस लूज कर जाते हो। ये अच्छी बात नहीं है, है ना।
जब ऐसी कोई चीज़ एक्स्ट्रा आपको बताई जाती है, जब डेरिवेशन में फोकस किया जाता है, जब ये बताया जाता है कि कहाँ से आया है, तो आपको अपने सर से एक कदम आगे रहना है, दो कदम पीछे नहीं। ये होता है Physics को करने, पढ़ने का सही तरीका। फिर तुम बोलते हैं Physics में सर इंटरेस्ट ही नहीं आता। मैंने जैसे ही यहाँ बोला अभी लेंस फॉर्मूला लगाएंगे, सॉल्व करेंगे, आधे बच्चे तो अरे रे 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 लेंस फॉर्मूला पता नहीं कब पढ़ा था एंशिएंट सिविलाइजेशन में, उसमें अभी सर साइन कन्वेंशन पढ़ाने लग जाएंगे फिर से। बेटा ये एटीट्यूड रखोगे तो नफरत ही करोगे ना Physics से, ये एटीट्यूड मत रखो। देखो मैं ज़्यादातर तुम्हें डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड ही कराऊंगा, लेकिन कभी-कभी बीच-बीच में तुम्हें आइडिया दूंगा बच्चों कि कैसे हुआ और क्यों हुआ। राइट एवरीवन, राइट एवरीवन। हाँ जी, ये मैंने गलती से मिरर फॉर्मूला बोल दिया था, स्लिप ऑफ टंग था, ये लेंस फॉर्मूला है, ठीक है। मैंने गलती से बोल दिया था बेटा, चेक तो कर लो, है ना। ये लेंस फॉर्मूला है एक्चुअली, ये वही तो फॉर्मूला है, one by V plus one by U equal to one by F है बच्चों। स्लिप ऑफ टंग था, मिरर फॉर्मूला नहीं है, लेंस फॉर्मूला है। हाँ चलो आगे बढ़े, चलो एक क्वेश्चन ट्राई करो। एक कंपाउंड microscope है, ठीक है, जिसमें आई पीस का फोकल लेंथ हमें 10 सेंटीमीटर गिवन है, यानी कि focal length of eye piece is given as 10 centimetre and an objective of focal length of 4 centimetre, ठीक है। ऑब्जेक्टिव का जो फोकल लेंथ है बेटा वो गिवन है हमें 4 सेंटीमीटर, ठीक। हमें क्या बोला गया, object is kept at a distance of 5 centimetre from the objective. जो ऑब्जेक्टिव लेंस होता है उससे कितनी डिस्टेंस पे रखा हुआ है हमारा ऑब्जेक्ट बच्चों, 5 सेंटीमीटर पे रखा हुआ है, ठीक है। अरे इसको करो, कॉन्फिडेंस आ जाएगा, परेशान मत हो। So that final image is formed at least distance of distinct vision. यहाँ पे लीस्ट डिस्टेंस को 20 लिया गया है, वो अगर गिवन है तो वैसे ही लेते हैं हम लोग, कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो final image is formed at least distance of distinct vision, जो कि आपको 20 लेना है यहाँ पे, तो बताइए यहाँ पे मैग्निफिकेशन कितना होगा, मैग्निफिकेशन कितना होगा, ठीक है। तो बच्चों चलो मैं आपको करा देता हूँ क्योंकि टाइम की कमी है, मैं ही करा देता हूँ। देखो least distance of distinct vision के केस में फॉर्मूला क्या था अपना, ये वाला था, V O by U O, यानी कि ऑब्जेक्टिव ने कहाँ पे इमेज बनाई अपॉन ऑब्जेक्टिव का ऑब्जेक्ट कहाँ पे रखा था, into one plus D by F. यही है, यही है फॉर्मूला। हाँ सर यही है फॉर्मूला। तो सबसे पहला आप काम क्या करोगे बच्चों, सबसे पहला आप काम ये करोगे कि आप वी ऑब्जेक्टिव निकाल लोगे। क्या निकाल लोगे बच्चों आप, वी ऑब्जेक्टिव निकाल लोगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव ने लेंस कहाँ पे, मतलब, अ, इमेज कहाँ पे बनाई। तो देखो लेंस में इमेज का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, U into F divided by U plus F होता है ना। अब आप कर लो, देखो ये आपका ऑब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा है बच्चों 5 सेंटीमीटर पे, है ना, 5 सेंटीमीटर पे रखा है ना ऑब्जेक्ट, हाँ, तो u की वैल्यू माइनस फाइव हो गई, सही है। देखो इधर पॉजिटिव होगा, u will be minus five. F यानी कि फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव, देखो आई पीस का फोकल लेंथ 10 है, ऑब्जेक्टिव का फोकल लेंथ फोर है तो आप ऑब्जेक्टिव का लेंगे यहाँ पे फोर, डिवाइडेड बाय वही हो जाएगा माइनस फाइव प्लस फोर, ठीक है। तो जो भी आपका आंसर आ रहा है बच्चों, है ना, वो हो जाएगा आपका वी नॉट का वैल्यू। वो किसका वैल्यू हो जाएगा बच्चों, वी नॉट का वैल्यू हो जाएगा। यहां से आपने वी नॉट निकाल लिया। अब तो सिंपल सा फॉर्मूला है, देखो अब तो यही फॉर्मूला है ना, V naught divided by U naught. क्या दोनों चीजें पता चल गई हमें? Into one plus D upon F. D भी हमें गिवन है क्या बेटा, डी भी हमें गिवन है क्या बच्चों, देखो एक बार। यस सर, डी भी गिवन है हमें, बिल्कुल गिवन है सर। डी, डी गिवन है। एफ ऑफ आई पीस, यहाँ पे आई पीस आएगा, एफ ऑफ आई पीस, क्योंकि आई पीस ही तो है सिंपल microscope, तो सिंपल microscope के मैग्निफिकेशन में आई पीस आ जाएगा। अब बेटा सॉल्व करके देख लो सभी का आंसर आ रहा है क्या, बताओ एक बार जल्दी से, बताओ बेटा एक बार जल्दी से, फील आ गई क्या? Yes everyone, moving coil galvanometer बेटा हो चुका है, ठीक है उपांशु बिल्कुल हो चुका है। कम ऑन एवरीवन, ठीक है, सही है। ये ट्वेंटी आ रहा होगा, है ना, ये ट्वेंटी आ रहा होगा वी नॉट की वैल्यू, ये ट्वेंटी आ रही होगी, डिवाइडेड बाई you not करोगे, you not कितना बच्चों फाइव है, तो ये फोर आ जाएगा। तो यही फोर तो यहाँ पे लिखा है, ये V naught by U naught है एक्चुअली, ये V naught by U naught है जो कि आपका फोर लिखा हुआ है। फिर one plus D by F किया है, D is twenty, F I piece is ten, है ना, है ना, कर लोगे बच्चों? चलो एक बार जल्दी से रिवाइज करवा देता हूँ। तो आपको क्या क्या याद रखना है नीट के हिसाब से सुनते जाना एक बार, ठीक है। अगर सिंपल microscope हुआ तो इन्फिनिटी पे अगर बनती है बेटा इमेज, तो मैग्निफिकेशन होता है D by F, that's it. अगर इमेज बनती है बच्चों डी पे, यानी कि least distance of distinct vision पे, तो मैग्निफिकेशन होता है one plus D by F. हो गया सर, बढ़िया है, one plus D by F हो गया, ठीक है। अगर कंपाउंड microscope लिया गया तो मैग्निफिकेशन दो स्टेज में होता है, एक ऑब्जेक्टिव पे और एक आईपीस पे। आईपीस के लिए, आईपीस के लिए सिंपल microscope का फॉर्मूला यूज करना है, यानी कि डी बाई एफ या फिर one plus D by F depending on where image is getting formed. या तो डी बाई एफ होगा फॉर नॉर्मल एडजस्टमेंट, या तो one plus D by F हो गया फॉर डी, है ना, फॉर डी डिस्टेंस। और उसके अलावा V naught by U naught हो जाता है ऑब्जेक्टिव के लिए। अरे ठीक है, फील आ गई है। चलो आज के लिए इतना रख देता हूँ, आज तुम मुझे थोड़े से परेशान लग रहे हो बच्चों, तो एक काम करो, इतना रिवाइज करके आओ, ठीक है, इतना रिवाइज करके आओ। telescope अगली क्लास में करा दूं चलेगा, या अभी करा दूं, जैसा तुम बोलो। telescope इंपॉर्टेंट है, telescope में तो और आसान फॉर्मूले बेटा मैं करा देता हूँ, देखो करा देता हूँ, तुम्हारा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, इससे कम नहीं होगा, ठीक है। देखो एस्ट्रोनॉमिकल telescope की जब आप बात करते हैं तो यहाँ पे बस सीन उल्टा हो जाता है। देखो microscope का जो ऑब्जेक्टिव था ना वो छोटा था, आई पीस बड़ा था, ठीक है। telescope में जब आप आ जाते हैं बच्चों तो ऑब्जेक्टिव बड़ा हो जाता है, आई पीस छोटा हो जाता है। बात समझ में आ रही है? यहाँ पे आपका ऑब्जेक्टिव बड़ा हो जाता है और आई पीस छोटा हो जाता है। ऑब्जेक्टिव बड़ा क्यों है? क्योंकि यार telescope में इनफाइनाइट से रेज आ रही हैं बहुत सारी, तो जितनी ज़्यादा रेज आप कैप्चर करोगे ऑब्जेक्टिव से, ऑब्जेक्टिव ही तो रेज को लेगा ना ऑब्जेक्ट से, तो जितनी ज़्यादा रेज आ सकती है उतना अच्छा होगा, तो इसलिए इसका अपर्चर बड़ा रखा जाता है, बड़ा सा ऑब्जेक्टिव रखा जाता है बच्चों, ठीक है। ये हो गया। अब देखना यहाँ पे जैसे microscope में दो फॉर्मूले थे ना बेटा, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे भी दो फॉर्मूले हैं। तो मैग्निफिकेशन अगर इंफिनिटी पे कराया गया इमेज को तो मैग्निफिकेशन होता है minus F O by F E. F O क्या है पता है? ऑब्जेक्टिव का फोकल लेंथ, और एफ ई क्या है? आई पीस का फोकल लेंथ। सिंपल फॉर्मूला है क्या, याद कर लोगे क्या? दैट्स इट, खत्म, telescope खत्म बेटा। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक है। और अगर इमेज डी पे बनती है तो फॉर्मूला होता है minus F O by F E one plus F E by D. लिखो एक बार, एक क्वेश्चन कराता हूं, कॉन्फिडेंस आएगा, कम ऑन। एक बार इस फॉर्मूले को लिखो बच्चों और फिर अपन करते हैं एक बार क्वेश्चन, ठीक है। Come on come on everyone. Magnification at infinity हुआ तो minus F O by F E, ठीक है। और अगर मैग्निफिकेशन हुआ डी पे तो minus F O by F E one plus F E by D. अभी थोड़ा ट्यूब लेंथ पे बात करेंगे, ट्यूब लेंथ क्या होता है, पहले इसकी बात करते हैं क्वेश्चन की, ठीक है। देखो focal length of objective and eyepiece are given as two metre and five metre. Actually एक फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए, है ना, क्योंकि ऑब्जेक्टिव बड़ा होता है, ये टाइपिंग मिस्टेक है बच्चों, है ना। तो यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए मेरे ख्याल से, एक बार चेक कर लेते हैं, ठीक है। टू मीटर और फाइव सेंटीमीटर सही है, तो ये टू मीटर और ये फाइव सेंटीमीटर है, प्लीज इसको सुधार लो, ठीक है। तो F objective two metre, F eyepiece five centimetre. बोल रहे हैं फाइनल इमेज अगर least distance of distinct vision पे बने तो कितना मैग्निफिकेशन होगा, और अगर इंफिनिटी पे बने तो कितना मैग्निफिकेशन होगा, ठीक है। देखो दोनों बहुत आसान है, दोनों का फॉर्मूला आपके पास है। अगर डी पे बने तो ये वाला फॉर्मूला है minus F O by F E one plus F E by D. Simple है, याद रखना है और आंसर देना है, ठीक है। तो अगर फाइनल इमेज लीस्ट डिस्टेंस पे बनता है तो वही हो गया minus F O by F E one plus F E by D. F objective given है क्या? यस सर, टू हंड्रेड। देखो एक टू मीटर गिवन है और एक फाइव सेंटीमीटर गिवन है ना बेटा, तो सभी वैल्यूज को सेंटीमीटर में रख लो, सारे कैंसिल हो जाएंगे। तो टू मीटर को हमने टू हंड्रेड लिखा upon five, one plus F E by D, F E है फाइव डिवाइडेड बाई डी हो गया, सही है, सब कुछ सेंटीमीटर में रखा है, वेरी नाइस। माइनस फोर्टी एट आया क्या सभी का?
ए आंसर आ रहा है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। सेकंड, सेकंड केस क्या है बच्चों, final image is at infinity, तो इन्फिनिटी पे minus F O by F E है, F O two hundred, F E five, answer आ गया। अब तुम खुद बताओ, तुम खुद डिसाइड कर लो, क्योंकि तुम्हारे ब्रेन पे मैसेज तो तुम ही भेजोगे ना कि ये टॉपिक डिफिकल्ट है या बहुत आसान है। आप स्वयं विचार करिए बच्चों इसके बारे में। आप सिर्फ इस बात से परेशान हो गए कि मैंने आपको डेरिवेशन दे दिया शुरू में, है ना, तो कुछ बच्चे बीच में लॉस्ट हो गए कि पता नहीं क्या क्या हो गया यहाँ पे। बेटा ये डेरिवेशन इसलिए दिया क्योंकि ज़्यादा फील आए, इसलिए नहीं दिया कि तुम्हारा कॉन्फिडेंस कम हो जाए। मैं चाहता तो direct formula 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 करके खत्म कर देता, D by F one plus D by F, फिर बता देता देखो यहाँ पे V naught by U naught कर दो इंटू डी बाई एफ, यहाँ पे V naught by U naught कर दो one plus D by F. मेरा काम तो बेटा फिफ्टीन मिनट्स में खत्म हो सकता था, मैं सच बताऊं तो, बट मैं ज़्यादा डिटेल में गया, है ना, तो इस चीज़ को आप पॉजिटिवली लो, ठीक है। यस एवरीवन, कॉन्फिडेंस आ रहा है क्या? कर लोगे क्या ये सारे क्वेश्चंस? चलिए एक काम करते हैं, यहाँ पे आज के लिए रुक जाते हैं बच्चों। रिजॉल्विंग पावर वाला जो टॉपिक है ना, ये मैं आपको वेव ऑप्टिक्स के साथ करवा दूंगा, है ना, क्योंकि ये वेव ऑप्टिक्स के ही एंड में एक्चुअली गिवन होता है। वैसे मैंने यहाँ पे आपको ऐड करवा दिया था resolving power of microscope and resolving power of telescope, और इन पे दो क्वेश्चंस थे। अभी ये दस पंद्रह मिनट ले लेंगे, इतना टाइम हमारे पास है नहीं, मैं आपको ये करवा दूंगा अलग से वेव ऑप्टिक्स के अंदर, ठीक है। आज का होमवर्क, और होमवर्क से पहले एक छोटा सा रिवीजन, ठीक है, छोटा सा रिवीजन बहुत जरूरी है आपके कॉन्फिडेंस के लिए। अगर सिंपल microscope है और अगर कंपाउंड microscope है, तो सिंपल microscope में अगर एट इंफिनिटी इमेज बनती है तो मैग्निफिकेशन होता है डी बाई एफ, और अगर यहां पे एट इंफिनिटी इमेज बनती है तो मैग्निफिकेशन होता है V O upon U O into D by F, दो स्टेज पे होता है, ठीक है। अगर सिंपल microscope में एट डी इमेज बनती है तो मैग्निफिकेशन होता है बच्चों one plus D by F, और यहां पे होता है V naught by U naught one plus D by F. ये जो एफ है ये आईपीस का है, याद रखेंगे, क्योंकि आईपीस ही सिंपल microscope है, ठीक है। यहाँ पे अगर ये और telescope हो गया तो telescope का तो फॉर्मूला एक ही जगह दोनों के दोनों लिखे हुए हैं, आप वहीं से याद कर लेना, ठीक है। Minus F O by F E और minus F O by F E one plus F E by D. Revise भी करा दिया बच्चों पढ़ाने के बाद, ठीक है। तो प्लीज परेशान मत होना, आज इस टॉपिक को किल करने के बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा लेना microscope और telescope के, and that will be it, ठीक है। कल कौन सा चैप्टर स्टार्ट हो रहा है बताओ जरा चैट बॉक्स में, कल कौन सा चैप्टर स्टार्ट हो रहा है बच्चों? Wave optics. तो वेव ऑप्टिक्स के लिए तैयार हो ना? और अभी पंद्रह मिनट बाद कौन सा सेशन है, देखो अभी पंद्रह मिनट के बाद कौन सा सेशन है बेटा, पंद्रह मिनट के अंदर अंदर आपका ये वाला सेशन होने वाला है, बैकलॉग का ब्रह्मास्त्र मैं आपको देने वाला हूँ, ठीक है। तो ये मिस आप बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, you can not afford to miss this बच्चों। आ जाइए क्लास में जल्दी से, ठीक है, फिफ्टीन मिनट्स के अंदर अंदर सेवन फिफ्टीन को वी आर एक्चुअली स्टार्टिंग।
जी जी लाइफ कोड लगा के आप मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं बच्चों। और यहाँ पे three month, six month, one year, two years सारे ऑप्शंस आपके पास खुले हैं। ये कोड लगा के आप डिस्काउंट ले सकते हो। अगर आप आइकॉनिक के लिए जाना चाहते हैं बच्चों तो आपके पास सिक्स मंथ्स, वन ईयर और टू ईयर्स ये तीन ऑप्शंस रहेंगे और जी जी लाइफ कोड आप यहाँ पे भी लगा सकते हैं गाइस। फाइनली यार सब्सक्राइब कर दो इस चैनल को, बेल आइकन भी दबा देना और लाइक कर देना सेशन को, जिससे बेल आइकन दबाने से सारे नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। And share this video as much as you can. Optical instruments में दो टॉपिक जो हमारे रह गए हैं वो हम कहाँ पे करेंगे, रिजॉल्विंग पावर वाले वो हम करेंगे वेव ऑप्टिक्स के अंदर, ठीक है। वेव ऑप्टिक्स के एंड में कर लेंगे बच्चों, राइट। ये चैनल्स भी हमारे चेकआउट कर लो, ठीक है everyone. These are our some other channels, sister channels of NEET, and apply the code G G life to get the maximum discount, ठीक है। चलिए बाय बाय एवरीवन, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, है ना। See you soon, see you soon, bye bye, bye bye, bye.